नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों आज आपके जो SSC JE का 29 अक्टूबर को एग्जाम हुआ है फ़र्स्ट शिफ्ट का, तो प्रथम पारी में पूछे गए 50 में से 40 जीके के सवाल हूबहू मिल चुके हैं। सभी सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करने वाले हैं, तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहना। बाकी इसकी पीडीएफ फाइल आपको ऑल शिफ्ट का वीडियो आएगा उसके बाद मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। स्पेशल थैंक जिन्होंने सवाल व्हाट्सएप किए हैं, आप भी अपने शिफ्ट में पूछे गए सवाल व्हाट्सएप जरूर कीजिए। तो प्रथम पारी में जो सवाल भेजे उनमें बादल सोलंकी, अनिल चौरसिया, विकास जायसवाल, देवराज पटेल, रामबाली कुमार, रावेंद्र, अननोन एजेड चैनल से अर्पित और श्रवण कुमार, इन सभी कैंडिडेट ने सवाल सेंड किए हैं, तो इनको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो आपके 30 अक्टूबर को अनअकैडमी की तरफ से एसएससी चैंपियंस लीग का फिनाले होने वाला है वो सुबह साढ़े दस बजे होगा, जिसमें आप फ्री ऑफ कॉस्ट एनरोल कर सकते हो, अपनी रैंक पता कर सकते हो ऑल इंडिया में क्या रैंक रही है। तो स्पेशल एसएससी वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पर 100 क्वेश्चंस रहेंगे, 60 मिनट का समय, और इसमें ये सभी सिलेबस है, reasoning, जीके, क्वांट, English है और नेगेटिव मार्किंग भी है। और रैंक के साथ साथ यदि आप अच्छा स्कोर कर पाते हो तो प्रथम से पाँचवीं रैंक तक टोटल दस हज़ार रुपये तक का अमेजन वाउचर भी जीत सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर एनरोल कीजिएगा। पहला सवाल देखिए, Vikram Sarabhai children innovation centre कहाँ पर खोला जाएगा? तो ये गुजरात में खोला जाएगा, Vikram Sarabhai children innovation centre Gujarat में। और ये बच्चों की नवीन क्षमताओं की पहचान, पालन पोषण और नवाचारों को प्रोत्साहित करेगा। और ये घोषणा की गई है 7 जनवरी 2020 को गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने गांधीनगर में, यहाँ से इन्होंने घोषणा की थी चिल्ड्रन इनोवेशन फेस्टिवल पर जो ये केंद्र खोला जाएगा। सेबी की स्थापना कब हुई है? तो सेबी की स्थापना हुई है 12 अप्रैल 1988 को। सेबी यानी securities and exchange board of India, जो शेयर मार्केट वगैरह इन सभी का कंट्रोल सेबी के पास में रहता है, और स्थापना हुई थी 12 अप्रैल 1988 को। और ये उन्नीस सौ बानवे के तहत वैधानिक मान्यता मिली है, 88 को स्थापना हो गई थी और 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को इनको संवैधानिक मान्यता मिल गई थी। और मुख्यमंत्री सॉरी जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई महाराष्ट्र में है। अगला सवाल देखिए, रविंद्रनाथ टैगोर ने जो नाइटहुड या फिर जो सर की उपाधि है वो कब वापस लौटा दी थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तो 1919 में इन्होंने अंग्रेजों के अमानवीय कृत्य के लिए नाइटहुड का त्याग कर दिया था। दरअसल ये हुआ क्या कि 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को वैसाखी के पर्व पर पंजाब में अमृतसर के जलियांवाला बाग में ब्रिगेडियर जनरल डायर के नेतृत्व में अंग्रेजी फौज ने गोलियां चलाकर वहां पर निहत्थे शांत महिलाओं और बच्चों सहित सैकड़ों लोगों को जान से मार दिया था गोलियां चलाकर। और इस कारण रविंद्रनाथ टैगोर ने जो अपनी उपाधि थी अंग्रेजों के द्वारा दी हुई, जो 1915 में दी थी उन अंग्रेजों ने रविंद्रनाथ टैगोर को सर की उपाधि, वो वापस लौटा दी थी जलियांवाले बाग हत्याकांड के बाद। भारत सरकार अधिनियम 1919 को किस नाम से जाना जाता है? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस है, इसको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है। और ये अधिनियम को पारित होने के समय उस समय लॉर्ड माउंटेंग थे भारत के सचिव और लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे वायसराय। और बात करूं मैं 1909 का जो भारत परिषद अधिनियम है उसको मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है, 1919 वाले को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से। किस संविधान संशोधन में प्रस्तावना में तीन नए शब्द जोड़े गए हैं? वो धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता। यहाँ से सवाल पूछा जाता है कौन से शब्द जोड़े गए हैं, तो ये तीन शब्द जोड़े गए हैं जो कि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़े गए हैं। और इस संविधान संशोधन को मिनी संविधान या फिर लघु संविधान भी कहा जाता है, जो कि स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश को प्रभावी बनाता है। और इसी संशोधन के तहत जो भाग चार के भाग चार क के अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत जो टोटल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, दस तो उस समय जोड़ दिए गए थे और ग्यारहवां जोड़ा गया था छियासी जो अमेंडमेंट हुआ था दो हज़ार दो में। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य क्या है कि माता पिता या संरक्षक छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों हेतु प्राथमिक शिक्षा का प्रावधान करेंगे। अगला सवाल देखिए, टाइगर सेंसस दो हज़ार अठारह के अनुसार भारत में कुल कितने टाइगर हैं? कल वाला सेम सवाल रिपीट हुआ है, तो टोटल भारत में टाइगर है दो हज़ार नौ सौ सड़सठ है। और वो टाइगर कौन से है? बंगाल टाइगर है, रॉयल बंगाल टाइगर है। और ये उनतीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को जो इंटरनेशनल टाइगर दिवस मनाया जाता है उसी पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रिजल्ट जारी किया था इस रिपोर्ट का कि कितने टाइगर हैं। सबसे ज़्यादा टाइगर है मध्य प्रदेश में पाँच सौ छब्बीस है, इसलिए टाइगर स्टेट ऑफ इंडिया हो जाएगा मध्य प्रदेश, पहले कर्नाटक में थी। नेक्स्ट यहाँ पर प्रथम गवर्नर जनरल और ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया यानी स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो माउंटबेटन थे। सवाल आ जाए प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे स्वतंत्र भारत के बाद, तो वो थे सी राजगोपालचारी। और माउंटबेटन रहे थे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस जो स्वतंत्र हुए थे, उसके बाद उन्नीस सौ अड़तालीस तक रहे थे। और बंगाल के प्रथम गवर्नर, यहाँ से बहुत बार सवाल आता है बंगाल का प्रथम गवर्नर का प्रथम गवर्नर जनरल, तो सबसे पहले प्रथम गवर्नर था रॉबर्ट क्लाइव सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ तक। रॉबर्ट है विलियम की मौसी है यानी हेस्टिंग्स हो जाएंगे। बाद में बंगाल का गवर्नर जनरल वो पद सृजित हुआ था जो बीस अक्टूबर सत्रह सौ तिहत्तर से आठ फेब सत्रह सौ पचासी तक रहे थे। ये सवाल भी अब की बार जेई में पूछा हुआ सवाल है। और भारत का पहला गवर्नर जनरल है विलियम बेंटिंक। और भारत का पहला वायसराय कौन है? वो है कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग है, जिनका जो शासन रहा था एक नवंबर अट्ठारह सौ अट्ठावन से लेकर अट्ठारह सौ बासठ तक। पीएम ने किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत किस राज्य से की है? तो प्रधानमंत्री ने जो किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत है वो चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को गोरखपुर यानी उत्तर प्रदेश से इसकी शुरुआत की है। और इस योजना के तहत प्रतिवर्ष किसान को कितने रुपए की सहायता मिलने वाली है? तो छः हज़ार रुपये की सहायता मिलेगी। ये दो दो हज़ार रुपये तीन किस्तों में इन किसानों को छः हज़ार रुपये की सहायता मिलने वाली है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना जो कि उत्तर प्रदेश में चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को घोषणा की गई है। अगला सवाल, मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो मानस राष्ट्रीय उद्यान है असम में, जो कि एक सींग का गेंडा और बारह सींग विशेष रूप से यहाँ पर पाए जाते हैं। 1990 में ये राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किया गया था। एनईएफटी की फुल फॉर्म पूछी आपको, तो मनी ट्रांसफ़र के लिए जो एनईएफटी का प्रयोग किया जाता है, यानी नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, ये इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। अन्य जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र होता है ऑनलाइन, उसमें आरटीजीएस है, आईएमपीएस है। तो आरटीजीएस का मतलब है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। एक सवाल पूछा हुआ है एसएससी के द्वारा कि आरटीजीएस के तहत मिनिमम कितने रुपए ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो कम से कम यहाँ पर दो लाख रुपए ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं, इससे कम आरटीजीएस के तहत ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। तो इसकी न्यूनतम लिमिट दो लाख है RTGS real time gross settlement. हम यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट और टर्म है आईएमपीएस यानी इमीडिएट पेमेंट सर्विस। स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे? तो प्रथम कानून मंत्री थे स्वतंत्र भारत के भीमराव अंबेडकर। चौबीस छब्बीस जनवरी 1950 से लेकर 11 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन तक रहे थे। वर्तमान में भारत के कानून मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद। नेक्स्ट यहाँ पर परमाणु क्रमांक 12 किस तत्व का है? तो परमाणु क्रमांक 12 है मैग्नीशियम का। पादप सोलर ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करते हैं? यानी जो फोटोसिंथेसिस फोटोसिंथेसिस है, प्रकाश संश्लेषण होता है पादप में, उस दौरान पादप जो सोलर सूर्य से प्राप्त ऊर्जा है उसको केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो फोटोसिंथेसिस में प्लांट कन्वर्ट करते हैं सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में, और ये फॉर्मूला रहता है प्रकाश संश्लेषण का, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड, उनके साथ जल और सूर्य से प्राप्त जो प्रकाश है, ये तीनों मिलकर बनाते हैं ग्लूकोज और ऑक्सीजन। सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स है, तो इसमें बनती है रासायनिक ऊर्जा सूर्य से प्राप्त जो सोलर एनर्जी है। तो ये फोटोसिंथेसिस के दौरान होता है प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में। नोबेल शांति पुरस्कार 2019 किसे दिया गया है? तो ये अभी अहमद को दिया गया है, जो कि इथोपिया के प्रधानमंत्री हैं। उनका पड़ोसी मुल्क है इरिट्रिया। इनके साथ सीमा विवाद को सुलझाने के लिए इथोपिया के प्रधानमंत्री अभी अहमद को नोबेल शांति पुरस्कार 2019 दिया गया है। अब की बार नोबेल शांति पुरस्कार 2020 दिया गया है, वो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया है, संगठन को। नेक्स्ट यहाँ पर current minister of environment forest and climate change, तो पर्यावरण और वन मंत्री कौन है वर्तमान में? प्रकाश जावड़ेकर। नेक्स्ट यहाँ पर ईरानी कप किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट का कप हो जाएगा, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनसठ और 60 में हुई थी। रणजी ट्रॉफी में विजेता इसमें कौन खेलते हैं? जो रणजी ट्रॉफी होती है उसकी विजेता टीम और जो शेष भारत रहते हैं बाकी बचे हुए जो भी मुख्य खिलाड़ी हैं उनके मध्य ये मैच होता है। और सबसे ज़्यादा अब तक ईरानी कप जीतने वाली जो टीम है वो शेष भारत है, 28 टाइटल नाम कर चुकी है। लेटेस्ट विजेता की बात करूँ तो ईरानी कप जीता है 2018-19 में विदर्भ ने। नेक्स्ट वन देखिए, largest forest cover in India, तो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट हैं किस प्रकार के फॉरेस्ट भारत में हैं? तो वो है उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन है, ये सबसे ज़्यादा एरिया कवर करते हैं। इसमें मुख्य रूप से आ जाते हैं, सीएचएसएल में पूछा गया था कि जो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है वो कौन से है, तो ये सभी मुख्य वन आप देख सकते हो, साल, सागवान, शीशम, बहेड़ा, आंवला, सेलम, कुसुम, चंदन, ये सभी आपके उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन हैं। और इसे मानसूनी वन भी कहा जाता है, ये भी एसएससी ने अब की बार पूछा था, मानसूनी वन कहा जाता है, वो भी उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन। भारत में मानसून किस दिशा की हवाओं से प्रवेश करता है, तो वो है दक्षिण पश्चिम मानसून आता है भारत में ज़्यादातर। नेक्स्ट वन देखिए, भारत किस गोलार्ध में स्थित है, वो हेमिस्फीयर है नॉर्थन, उत्तरी गोलार्ध में इंडिया। अगला देखिए आप, प्रथम लोकपाल है वो कौन बने हैं, तो प्रथम लोकपाल बने हैं पिनाकी चंद्र घोष हैं। तो पीसी घोष प्रथम लोकपाल 23 मार्च 2019 से बने हैं, वर्तमान में भी यही हैं। लोकपाल का कार्य होता है जो सरकारी पद पर हैं उन पर आसीन व्यक्तियों के द्वारा किए गए भ्रष्टाचार कर रहे हैं, जो भी सरकारी पद पर व्यक्ति हैं उनकी शिकायतों का निवारण करना और कार्रवाई करना लोकपाल का कार्य है। असंवैधानिक पद है जो कि। सोडियम क्लोराइड का सूत्र ये हो जाएगा आपके पूछा था, साल्ट का सूत्र सोडियम क्लोराइड NaCl। Pressure cooker में खाना जल्दी क्यों पकता है, क्योंकि प्रेशर कुकर में दाब आकाश नीला क्यों दिखाई देता है, तो सूर्य के प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, प्रकाश का जो स्कैटरिंग होता है लाइट की, उसके कारण आकाश नीला दिखाई देता है। प्रकीर्णन से होता क्या है, जो भी सूर्य का प्रकाश आता है तो बीच में बहुत से कण हैं, उसके कारण स्केटर कर जाते हैं, कण से सनलाइट है वो, और बहुत सी डायरेक्शन में फैल जाती हैं। जो ज़्यादा डायरेक्शन में फैलेगी वही आपको दिखाई देगी, और वो है ब्लू लाइट है, क्योंकि ब्लू लाइट की जो वेवलेंथ है, तरंग दैर्ध्य कम होती है, इसके कारण वो ज़्यादा फैल जाती हैं और आपको वही कलर दिखाई देगा। नेक्स्ट हम देखिए, संविधान समिति के सलाहकार कौन थे, तो एडवाइजर संविधान समिति के सलाहकार थे कौन थे, B N Rao, B N यानी बेनेगल नरसिम्हा राव थे संविधान समिति के एडवाइजर। कौन सी धातु नहीं है, ये ऑप्शन दिए गए थे, तो ये आप क्लोरीन हो जाएगा, बाकी सोडियम पोटेशियम ये दोनों धातुएं हैं, क्लोरीन आपके हेलोजन जो कि नॉन मेटल है। स्वस्थ मानव शरीर का ब्लड प्रेशर, तो नॉर्मल जो ब्लड प्रेशर रहता है, रक्तचाप रहता है, वो 120 अधिकतम न्यूनतम 80 एम एम एच जी होता है, ये normal blood pressure. National development council या फिर राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई है, ये डेट सहित पूछा था, तो 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुई थी राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना। क्रिप्स मिशन जो भारत आया था 1942 के समय, उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे, तो वो थे विंस्टन चर्चिल थे। क्रिप्स मिशन 1942 के वक्त ब्रिटेन के पीएम थे विंस्टन चर्चिल। और ये क्रिप्स मिशन भारत क्यों आया था, क्योंकि ब्रिटिश सरकार है उनके द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों का सहयोग प्राप्त करने के लिए ये मिशन है भेजा गया था, ताकि भारतीय हैं द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन की सहायता करें। इसलिए मार्च 1942 में सर क्रिप्स, क्रिप्स इनका नाम है स्टेफोर्ड क्रिप्स, जो कि लेबर पार्टी से संबंधित थे, उनकी अध्यक्षता में ये मिशन आया था। इंटरपोल का हेडक्वार्टर आपको पूछा है तो ये हो जाएगा आपके लायन, फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। इंटरपोल यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि 1923 में स्थापित हुआ था और इसमें सदस्य देश है एक सौ चौरानवे।
में। कंप्यूटर में बूटिंग प्रक्रिया किससे संबंधित है? बूट करना यानी जो अपन रीस्टार्ट करते हैं कंप्यूटर को, वो ही बूटिंग कहलाता है, रीस्टार्ट से हो जाएगा। कौन सी नदी का उद्गम भारत से नहीं होता? ये चार ऑप्शन दिए गए थे, इसमें सतलुज हो जाएगा, ये तिब्बत से होता है इसका उद्गम। तिब्बत में मानसरोवर के निकट राक्षस ताल से सतलुज का उद्गम होता है, तो ये भारत से नहीं होता। बाकी रावी का उद्गम होता है हिमाचल प्रदेश से, जो इंडिया में। झेलम के उद्गम की बात करूँ तो ये जम्मू कश्मीर के बेरीनाग से निकलती है। चिनाब नदी भी हिमाचल प्रदेश से निकलती है। अगला सवाल देखिए, ध्वनि की गति किस माध्यम में सबसे अधिक होती है? तो ठोस में होती है सबसे अधिक, उसके बाद लिक्विड और सबसे कम जो ध्वनि की स्पीड होती है वो गैस में। लाल रंग के लिए सही स्टेटमेंट आपको पूछा था, तो वेवलेंथ ज़्यादा होती है, लाल की जो तरंग दैर्ध्य है वेवलेंथ है वो ज़्यादा होती है, आवृत्ति फ्रीक्वेंसी कम होती है। तो ये एक ईजी सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट वन देखिए, उन्नीस सौ उनतालीस में ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? ये सी एच एस एल में भी पूछा हुआ है, फिर रिपीट हुआ है। तो सी एच एस एल जो भी ten plus two C H S L के सारे सवाल की पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने इस दल जो फॉरवर्ड ब्लॉक है इसकी स्थापना की थी उन्नीस सौ उनतालीस में की थी। और उन्नीस सौ उनतालीस में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था उनके अध्यक्ष भी सुभाष चंद्र बोस थे, जो त्रिपुरी मध्य प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट वन देखिए, जो आर्द्रता मापने का यंत्र है, इंस्ट्रूमेंट है, वो कौन सा? तो हाइग्रोमीटर है, इसके द्वारा नम नमी या फिर आर्द्रता को मापा जाता है। मासिनराम किस हेतु प्रसिद्ध है? तो मासिनराम जो मेघालय में स्थित है और ये दुनिया का सबसे अधिक बारिश होती है, तो सबसे ज़्यादा बारिश वाला ये क्षेत्र हो जाएगा, इस हेतु ये प्रसिद्ध है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक, सवाल ये पूछा गया था कि मोमेडियन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज हैं, इनके संस्थापक कौन है, जो कि बाद में इसका नाम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पड़ गया था 1920 में। इससे पहले ये इस कॉलेज का जो नाम है, इनके संस्थापक संस्थापक वो सेम ही है, कौन है? सर सैयद अहमद खान है। 1875 में ये कॉलेज स्थापित हुआ था अलीगढ़, जो कि उत्तर प्रदेश में है। उसके बाद 1920 में इसका नाम पड़ गया अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। 2019 साउथ एशियन गेम्स में कौन सा देश सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीता है? तो साउथ एशियन गेम्स 2019 में गोल्ड मेडल सबसे ज़्यादा इंडिया ने जीता है। टोटल यहाँ पर एक सौ तिहत्तर गोल्ड है भारत के, 93 सिल्वर है, 45 ये ब्रॉन्ज मेडल हो जाएंगे। ओके, यानी 311 मेडल हो जाएंगे। भारत यहाँ पर फर्स्ट रैंक पर है। और 2019 साउथ एशियन गेम्स हुए कहाँ पर है? तो 1 से 10 दिसंबर 2019 को ये हुए हैं नेपाल में, काठमांडू पोखरा नेपाल में हुए हैं। नेक्स्ट 2021 में होंगे लाहौर पाकिस्तान में। तो यहाँ पर 38 सवाल मैंने बता दिए हैं जो 50 क्वेश्चन है। इसके अतिरिक्त जो भी सवाल हैं आपको याद है, आज आपका पेपर था तो कमेंट करके बता सकते हो। बाकी मिलते हैं ऑल शिफ्ट के वीडियो के साथ। धन्यवाद।